हलो दोस्तों स्वागत है आप सबका टेलीवूड हंगामा के इस नए वीडियो के अंदर जी हाँ पिछली बार हमने आपको मोहन चावी बाला की वेप सीरीज के बारे में बात की थी जिसका पहला पार्ट दस मार्च को रिलीज हो गया था और उसके पहले पार्ट के बाद और अर भी एकसाइट हो गई थी उसका दूसरा पार्ट देखने के लिए तो आपका वेट खतम हो गया है जी हां मोहन चावी वाले का पार्ट टू 14 मार्च को ऑनलाइन रिलीज हो गया है जो की उल्लू एप पर आप ऑफिसियली देख सकते हो जी हां और पहले पार्ट को देख एक लगादार होट वेब सीरीज आपके लिए ला रहा है मोहन चावी वाला वेब सीरीज बेज एक चावी वाले परसन के उपर जिसका ओफिसियल ट्रीलर आज उल्लू एप पर लाँच हो गया है जी हां और उसकी आगे अगर मैं बात करूँ तो ये साथ मार्ट 2030 को OTT प्ल वीडियो को देख सकते हैं स्टार कास्ट की अगर मैं बात करूँ अरिता मिस्टी पॉल और गवरंग सिंग इसमें लीड केरेक्टर में आपको नजर आएंगे वेब सीरीज को डारेक्ट किया है पूनित गोईल ने जो की एक अच्छे डारेक्टर रह चुके है अब बात कर किसी के भी घर की चावी अगर गूम हो जाती है तो वो एक चावी बाले को टूनते है और यह चावी बाले का नाम है मोहन चावी बाला जी हाँ यह मोहन चावी बाला उसकी डिप्लिकेट चावी बना के लोगों की तकलिफे दूर करता है लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब कि पाता है जब ताला खोलता वहाँ पर जाकर के क्या हो रहा है और以 suspense भी है suspense इसलिए क्योंकि इस वेप सिरीज के अंदर मोहन जो डुपलिकेट चावी बनाता है उसकी चावी की मदद से वो उस घर में जाता है उसके बाद उसके घर में जाके जो भी हरकते होती रहती है जैसे कोई लेडिस अपने कपड़े चेंज कर रही होती है तो उसका यह आपको यह वेप सिरीज पूरी देखनी पड़ेगी जी हा यह वेप सिरीज काफी होट है काफी बोल्ड है और 18 प्लस के लिए ही है तो आप इस वेप सिरीज को अकेले में ही देखे वेप सिरीज के अंदर काफी बोल्ड सींस दिखाए गए है suspense भी है ड्रामा भी है और black में link भी है तो ये web series आपको end तक ज़रूर जुड़े रखेगी web series काफी interesting है और आपको देखने में मज़ा भी आएगा या आप OTT platform Ullu app पे online देख सकते हैं आगे और भी web series के update जानने के लिए अगर आप हमारी channel पर नए है तो हमारी channel को subscribe कर दीजिए और साथ में लगा हुआ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाली web series की notifications आपको easily मिलती रहें तो आज की story के अंदर इतना ही next web series के साथ हम फिर से मिलेंगे तब तक के लिए thank you so much